हेलो एवरिवन आज की कलास में हम लोग एक बहुती इंपोर्टेंट टॉपिक डिसकस करेंगे ओ है मारा अस्यमेट्रिक कार्बन एटम देखें अस्यमेट्रिक कार्बन एटम होता क्या है इसके बारे में हम लोग डिटेल से डिसकस करेंगे ठीक है देखे asymmetric carbon atom में क्यों होता है कि वैसा carbon जिसे चारँ अलग-अलग atoms here groups attached होता है उसी को हम लोग बोलते है asymmetric carbon atom asymmetric carbon atom क्या है जो रध्यान से दिखी इसके definition क्या है the carbon atom attached the carbon atom platform attached to four different atoms or groups is called asymmetric carbon atom वैसा कार्बन एटम जो चार अलग-अलग एटम्स या ग्रूप से अटाइस्ट होता है उसी को हम लोग बोलते हैं अस्मेट्रिक कार्बन एटम देखें एक्जाम्पल में देखें लोग-अलग आपको दिख रहा होगा यहां पर देखें चार आपका अलग-अलग है कोन-कोन इसमें है COH है कार्बोक्सिल गरूप है इधर है OH है हाइडरोक्सिल है इधर है मिठाइल है यहां पर हाइडोजन है तो यह चारो अलग-अलग अटाइस्ट है तो इसलिए इस कार्बन को हम लोग बोलते हैं यह जो कार्बन है इसको बोला जाता है अस्यमेट्रिक कार्बन एक्टम क्या बोलेंगे इसको अस्यमेट्रिक कार्बन एक्टम और asymmetric carbon atom जो होता है ये optically active होता है क्या होता है ये optically active होता है ये optically active है ठीक है तो asymmetric carbon atom का definition क्या था the carbon atom attached to four different atoms और groups is called asymmetric carbon atom अब ध्यान से देखिए ये जो carbon है इसे चार अलग-अलग atoms और groups आपको दीख रहा होगा ये hydrogen atom है ये OH ये सब सब groups है तो इसको हम लोग asymmetric carbon atom बोलेंगे अज इसमें asymmetric carbon atom होता है वो optically active होता है पर ऐसा कोई ज़रोरी नहीं है कि अगर asymmetric carbon atom है तो optically active होगा ऐसा कोई ज़रोरी नहीं है बहुत सारे compound ऐसे हैं जिसमें asymmetric carbon atom है फिर भी वो optically inactive है ठीक है तो इसमें देखें कौन-कौन सा अगर हम इसमें बात करें तो यहाँ पर हम ले सकते हैं कुछ example में देखें हम लोग meso tataric acid ले सकते हैं इसको हम लोग यहाँ पर पहले लिख लेते हैं क्या है होईवर देखें देखें सम्मोलेकूल होईवर देखें सम्मोलेकूल विच आप आप अस्यमेट्रीग अस्यमेट्रीग चर्बन अटम कार्बन अटम बट इस अप्टिकली इनक्टिव पर यह अप्टिकली कैसा है यह अप्टिकली इनक्टिव है कार्बन डेटनम बट इस अप्टिकली इनक्टिव है क्या है यह अप्टिकली इनक्टिव है ठीक है ध्यान से देखे यहाँ पर क्या लिखे है However, there are some molecule which have asymmetric carbon atom but is optically inactive asymmetric carbon atom होने के बाजूद भी optically inactive है ठीक है? इस चीज को देखे हैं हम यहाँ पर example में लिखे रहे हैं इसमें ध्यान से देखे हैं यह आपका COOH H OH H OH COH इसको बोला जाता है mesotartaric acid बोलते है mesotartaric acid ठीक है यह जो हमारा mesotartaric acid है यह optically inactive है अब आप से पुछेगा कि optically inactive क्यों है तो इसके पिछे कारण है देखे, optically inactive होने के पिछे कारण क्या है इस चीज को जड़ा समझते हैं इसमें जो सब plane of symmetry है देखे, अगर आप यहां से इसको divide करोगे तो उपर का हिस्सा को देखे, नीचे दोनों पराबर बराबर हिस्सा में बट जा रहा है मदब इसमें क्या है? plane of symmetry तो अगर plane of symmetry होने के वज़ा से यह क्या है? यह optically क्या है? inactive अगर asymmetric carbon atom का बात करेंगे तो देखे, यहां पर आपको asymmetric carbon atom देख रहा होगा इस carbon को देखेंगे तो यहां पर देखे, इधर से H जुड़ा हुआ इधर से OH जुड़ा हुआ इधर से COH जुड़ा हुआ और इधर से इतना बड़ा गुरूप जुड़ा मतब यह अलग है asymmetric carbon atom हुगा अगर हम इसको देखेंगे इसमें भी देखे, इधर H है इधर OH है, इधर से COH है तो यह भी क्या है? इसमें भी asymmetric carbon atom है उपर में देखे, इतना बड़ा गुरूप है तो आपको बताना होगा due to purchase of plane of symmetry यहाँ पर plane of symmetry होता है जिसके कारण यह optically inactive होता है इसमें देखे, अगर net optical rotation का बात करेंगे तो एक clockwise rotate करेंगे दुसरा anti clockwise rotate करेंगे तो overall net optical rotation जो होता है वो 0 होता है यहाँ पर इस बात को हम लोग लिखेंगे net optical rotation जो होगा net optical rotation वो हम लोग को कितना हो जाएगा 0 हो जाएगा ठीक है और भी हम लोग ले सकते हैं example में और भी हम लोग example देख सकते हैं देखे क्या next example है इस चीज को यहाँ पर लिख देते देखें CH3 H CL फिर H CL CH3 इसमें भी देखें यह देखें इसको देखें यह कारबन को देखें यहाँ से मिथाल है इधर हाइडरोजन है इधर क्लोरीन है इधर इतना बड़ा गुरूप है मतब यह अलग अलग है मतब यह asymmetric carbon atom होगा इसमें भी देखें CH3 है H CL है इधर इधर इअलग है यह भी asymmetric carbon atom है तो यह asymmetric carbon atom है तो इसको optically active होना चाहिए पर यह नहीं होगा यह भी क्या है optically inactive है अब आप से पुछेगा कि यह optically inactive क्यों है तो आपको बताना होगा कि यहाँ सगर आप एक line ड्रो करते हो तो आप इसको देखें उपर का हिसा को देखें नीचे दोनों बराबर मतलब यहाँ पर क्या है plane of symmetry है तो अगर जहाँ पर भी plane of symmetry अगर रहा मतलब यह हमारा optically क्या हो जाएगा inactive हो जाएगा ठीक है यह हमारा कौन सा यह जो compound है यह optically क्या है inactive है इसका अगर नाम लिखेंगे तो नाम देखो कैसे लिखेंगे पहले लिखेंगे meso उसके बाद क्या लिखेंगे 1, 2, 3, 4 तो देखे 2 और 3 पे 2 chlorine है तो हो जाएगा meso 2, 3, di, chloro उसके बाद कितना कारबन है 4 कारबन है 1, 2, 3, 4 तो हो जाएगा butane मतलब meso 2, 3, di, chloro butane है क्या है meso 2, 3, di, chloro butane है अब इसमें भी अगर net optical rotation का अगर हम बात करें इसको ध्यान से देखें यहां तक आप लोग क्या किजेगा इसका screenshot ले लिजेगा यहां से इस चीज को आप स्क्रीन सॉट ले लेंगे क्योंकि जागा नहीं बान रहा है इसलिए थोड़ा समीश को shift करेंगे यहां पर देखे यहां तक आप लोग स्क्रीन सॉट ले लिए होंगे अब देखे यहां पर क्या इधर हम लिख रहे है तो यह हमारा क्या हो गया प्लेन आप सिमेट्री है मेसो 2-3 डाइकलोरो बीटेन इसका नाम होगा एक इधर से रोटेट करेंगा क्लोकवाइस और दूसरा एंडी क्लोकवाइस रोटेट करेंगा तो नेट अप्टिकल रोटेशन केतना हो जाएगा नाम मेसो 2-3 डाइकलोरो बीटेन हो गया और इसमें नेट अप्टिकल रोटेशन जो होगा नेट अप्टिकल रोटेशन यह हम लोग का कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा ठीक है नेट अप्टिकल रोटेशन कितना हो गया जीरो और यह जो compound है हमने यहाँ पर क्या देखे थे यहाँ पर अस्मेटिक carbon atom था तो यह optically active है लेकिन यह वाला compound यहाँ पर जो हम लोग लिखे थे बट ऐसा को जरूरी नहीं है कि अगर अस्मेटिक carbon atom है तो optically active होगा ऐसा को जरूरी नहीं है जैसे इस case में हम लोग देख रहे है कि यहाँ पर अस्मेटिक carbon atom है फिर भी यह optically inactive है तो क्यों क्यों क्योंकि यहाँ पर प्लेन ओप symmetry है इसलिए तो यह हमारा हो गया यह अस्मेटिक carbon atom है यह अस्मेटिक carbon atom है एक clockwise rotate करेगा तुसरा anti clockwise तो overall net optical rotation केतना हो जाएगा जीरो हो जाएगा ठीक है चलिए अब इस चीज को हम यहाँ पर लिख दे रहे हैं देखे दियान से देखे इस बात को हम लोग यहाँ पर लिखते हैं क्या लिखेंगे लिखेंगे meso tartaric acid has कितना asymmetric carbon atom है दो asymmetric carbon atom है एक यहाँ है एक यहाँ पर है meso tartaric acid has two asymmetric carbon atom but it is optically क्या होगा inactive क्यों optically inactive होगा due to presence of plane of symmetry यहाँ पर क्या है plane of symmetry है जिसके वज़ा से यह optically inactive हो जाएगा ठीक है किसके बाज़ा से यह देख रहे है यहाँ पर क्या है meso tartaric acid has two asymmetric carbon atom यहाँ पर दो asymmetric carbon atom है asymmetric carbon atom होने के बाज़ोद भी but it is optically inactive due to presence of plane of symmetry ठीक है चलिए अब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं अब हम लोग कुछ ऐसे compounds के बारे में यहाँ पर देखेंगे जिसमें asymmetric carbon atom नहीं है फिर भी उप्टिकली active है देखे क्या है there are some compounds there are some compounds which don't have have asymmetric carbon atom but are optically active है फिर भी optically active है ठीक है देखे c c ch cl cl h देखे इसमें से में इसमें इस carbon atom नहीं है क्यों नहीं है क्योंकि इस carbon से देखे यहाँ पे chlorine एटाज है यहाँ पे hydrogen इस carbon है इसके साथ भी carbon है तो asymmetric carbon atom तो हुआ नहीं इसमें भी देखे इसमे भी नहीं क्योंकि इस carbon से इधर carbon है carbon है अलंग-अलग तो है नहीं इसमें भी नहीं फिर भी यह Optically active है, बारे में आज के लिए नेज्ट क्लास में लिए देखेंगे, ठीक है चलिए तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग नेक्स्ट वीडियो देखेंगे तब तक के लिए जैहिंद जैबारत जैजारकंद